कॉमन सेंस है? आज के क्लास में कुछ ऐसा चीज नहीं सीखोगे जो मैथमेटिकली कोई चीज है, एकदम लॉजिक और एकदम कॉमन सेंस। अगर कॉमन सेंस है तो आज वाला एक्सरसाइज अपने बना दोगे, एक क्वेश्चन की भी जरूरत नहीं। और आज एक नया चीज करके रखे है, क्वेश्चन हम लोग पहले से डाल के रखे हैं, बुक लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगली बार से, ठीक है? तो चलो लेकिन खोल लो, आज लेकर आए हो तो। नाउ लिखो एक्सरसाइज is 7.2 और टॉपिक का नाम है Fundamental Principle of Counting। Logical reasoning वाला जो चैप्टर था कितने लोग पढ़े थे? लॉजिकल रीजनिंग वाला चैप्टर कितने लोग पढ़े थे? अब सोचो कि तुम लोग, अ, को ऑफर दिया गया है कि अगर क्लास 11th में 100 आउट ऑफ 100 लेकर आते हो मैथ्स में तो आप लोगों को गिफ्ट मिलेगा। और गिफ्ट में क्या मिलेगा? कोई भी एक अच्छा, क्या मिलेगा? मैं 100 लेकर आया, लंबोग नहीं चाहिए तब। सपोज करो आपको ऑप्शन मिलता है कि आप कोई सा भी ब्रांड का 3 टी शर्ट और 2 जीन्स खरीद सकते हैं, ठीक है? ऑफर वैलिड कर दे,
फोन ले सकते हैं कोई भी ब्रांड।
फोन ले सकते हो, ठीक है, दिलवा देंगे। वो नाराजों का नाराजों करके जो आया ना नया वाला। नाउ आपको ऑफर मिला कि अगर 100 आउट ऑफ 100 आता है तो 3 टी शर्ट और 2 जीन्स आप ले सकते हैं, ठीक है? इसको बस समझना, पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। आज वाला चैप्टर में कोई दम नहीं है आज वाले टॉपिक पे, लेकिन ये कॉमन सेंस है और ये कॉमन सेंस आगे Permutation और Combination दोनों में यूज करोगे। तो सपोज करो आपको किसी को आ जाता है, तनिष को सपोज आ जाता है, और तनिष जाता है दुकान पे और इसने खरीदा कितना, 3 टी शर्ट खरीद लिया और 2 जीन्स खरीद लिया। जब इसको ये पहनने के Combination में जाएगा तो सिलेक्शन करते वक्त आप, आप लोग ऐसा सोचते होंगे ना कि अगर ये वाला जीन्स के साथ ये वाला टी शर्ट जाएगा, हम लोग ऐसा फैशन सेंस बना के रखते हैं। तो आप जब जाते और आपसे पूछा जाए कि इस दोनों के मदद से तुम कितना Combination ऑफ ड्रेस बना सकते हो, तो कितना बना सकते हो? आते देखो यहाँ पे टी शर्ट को नाम दे देते हैं, T shirt number 1 blue colour का, ब्लैक कलर का और व्हाइट कलर का। 3 टी शर्ट खरीदा आपने, जीन्स एक बेसिक खरीद लिया आपने ब्लू और दूसरा खरीद लिया ब्लैक, काफी है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि इस शॉपिंग के मदद से आपके पास कितना Combination ऑफ ड्रेस हो गया। तो सबसे पहले बोलोगे कि टी शर्ट नंबर जो 1 है हमारे पास, इसके साथ आप पेयर करोगे कौन से जीन्स को, जीन्स नंबर 1। तो पहला Combination आया टी शर्ट 1 और जीन्स 1, ठीक है। दूसरा ऑप्शन होगा आप क्या क्या पेयर करेंगे, टी शर्ट नंबर 2 को पेयर कर सकते हो किसके साथ, जीन्स 1 के साथ। तो दूसरा पेयरिंग किया आपने T shirt number 2 with jeans 1। और थर्ड Third will be T shirt number three को आप पेयर कर सकते हैं जीन्स के वन के साथ। तो आपने ये थर्ड पेयरिंग अपना Combination बनाया, ये Combination बना ऐसे करके। अब ये जितना भी Combination आपने बनाया है, क्या तीनों के तीनों टी शर्ट यूज हो गए उसमें? क्या दोनों का दोनों जीन्स यूज हुआ अभी तक? नहीं हुआ। तो अब दूसरा Combination बनाते हैं, टी शर्ट नंबर वन होगा और जीन्स कौन सा होगा इस बार? जीन्स नंबर टू। तो T shirt one, jeans number two, फिर होगा टी शर्ट टू और जीन्स टू, और फिर T shirt three and T shirt three and jeans two. तो ये Combination बन के आ गया हमारे पास। कितना Combination ऑफ ड्रेसेस तुम्हारे पास हो गया अस्सी हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने के बाद? छह। ये ऑफर लगा दे क्या हम लोग? हाँ सर पक्का, ठीक है। लेवाइस का खरीदोगे? नहीं, ली और रैंगलर क्या कर दोगे? गुची का शोरूम रांची में लाके दिखा मेरे को। एच एन एम नहीं, एच एन एम, रैंगलर और किलर ये सब बोल, मेरा दोस्त का डिस्काउंट मिल सकता है मॉल ऑफ रांची से। चलो वापस लेते ऑफर। अब देख अपने पास कितना Combination बना कपड़ा का, छह Combination. इस ऑफर की मदद से तुमने छह Combination बनाया। इसको एकदम शॉर्टकट में बोलते हैं कि आपको क्या ऑफर मिला था। एक वापस आते हैं कि तुम क्या क्या खरीद सकते हो। तीन टी शर्ट खरीद सकते हो और दो जीन्स। तो वर्ड यहाँ पे क्या यूज किया हमने? और। और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? एंड। तो अगर आपने एंड और और वर्ड यूज किया है तो अकॉर्डिंग टू Fundamental Principle आप इन दोनों को डायरेक्टली मल्टीप्लाई करें। तो जब थ्री और टू को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आएगा? तो कितना Combination अपने पास आया था? तो ये समझ में आया कैसे आता है? ठीक है, तो ऑफर क्या था, ध्यान से सुनो, ये भी ले सकते हो एंड ये भी ले सकते हो, दोनों को ऑफर है। अब तुम लोगों का नियत समझ में आ गया कि तुम लोग गुची भी मांग सकता है, तो ऑफर में चेंज होता है। तो अब ऑफर चेंज हो चुका है, पहले दोनों मिल रहा था, अब दोनों में से एक मिलेगा। तो अब यहाँ पर जो या वर्ड आता है बेटा, अगर आपने वर्ड यूज किया या, तो इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? और। अगर या और और वर्ड आया तो अकॉर्डिंग टू Fundamental Principle आपके पास अब कितना ऑप्शन होगा? प्लस का साइन लगाना है। अब तुम या तो एक टी शर्ट खरीदोगे या तो तुम एक जीन्स खरीदोगे। जब खरीदने गए तो तीन टी शर्ट का ऑप्शन था, उसमें से कितना सेलेक्ट कर सकते हो? एक। यहाँ भी क्या सेलेक्ट कर सकते हो? एक। अब तुम्हारे पास पूछेंगे Combination कितना बन सकता है टोटल, तो अब इस बार आप लोग क्या करेंगे, इसको प्लस करेंगे। This is called Fundamental Principle of counting. अभी हम लोग Permutation नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग Combination भी स्टार्ट नहीं किए, वो बाद में इसके बाद वाला एक्सरसाइज होगा, ठीक है। अभी बस पढ़ रहे हैं कि कब अपने को मल्टीप्लाई लगाना चाहिए और कब अपने को प्लस लगाना चाहिए, और इसको बोलते हैं क्या? Fundamental Principle of counting. अब इसमें दो चीजें आती है। सबसे पहला चीज क्या आएगा, आप लिखोगे तो यहाँ पे जो Fundamental Principle है उसके तरफ से दो रूल आ गया। पहला रूल को बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन रूल और दूसरे को क्या बोलोगे? एडिशन का रूल। एडिशन वाला केस कब लगाओगे?
और के केस में मतलब आइदर ये ऑप्शन या वो ऑप्शन, तो उस केस में जितना ऑप्शन होगा उसको क्या कर देना, अपने को ऐड कर देना है। दूसरा केस में बोलेगा ये भी ले सकते हो और मतलब इंग्लिश वाला एंड, तो यहाँ पर इस केस में क्या होगा, जितने भी ऑप्शन दिए होंगे उसको क्या कर दोगे आप, मल्टीप्लाई कर दोगे। अब जो ये Fundamental Principle है, टेक्निकली जब वो आप देखोगे लिखा हुआ किताब में बोला जा रहा है ध्यान क्या देना है। अब इस दोनों में एक और छोटा सा पॉइंट है। पहला पॉइंट कि आपके पास दो इवेंट हो रहा है, दो से ज्यादा भी हो सकता है, हम लोग दो लेके चल रहे हैं। तो पहला इवेंट और सेकंड इवेंट, या first option second option, object जो भी रखना रखो। तो बोल रहा है कि जो पहला वाला इवेंट है उसको होने का, या पहला वाला जो ऑप्शन है वो एम ऑप्शन अवेलेबल है हमारे पास, और कंडीशन ये है कि पहले ये होगा उसके बाद ये होगा, या पहले ये होगा या उसके बाद ये होगा। कहने का मतलब दोनों होंगे तो एक दूसरे के सब्सिक्वेंट होंगे, कॉन्जिक्यूटिवली होगा, पहले ये होगा फिर वो होगा, या तो वो होगा और ये होगा। तो आपको बोला गया कि पहला वाला ऑब्जेक्ट का यानी पहला ऑफर का, जैसे टी शर्ट का कितना ऑप्शन था, तीन ऑप्शन था, तो एम वेज हो गया, उसके बारे में लिखा एम वेज। दूसरा वाला होने का अपने, अच्छा ऑप्शन हमारे पास टू था, इसको लिखते हैं देर आर एन वेज, कि आप ये कर सकते हैं, ये और ये दोनों जब होगा तो टोटल ऑप्शन वेज कितना हो जाएगा उसके ओकर होने का, that will be M into N ways. ये कब लगेगा, जब केस क्या चीज का चल रहा है, मल्टीप्लिकेशन। क्वेश्चन में साफ साफ लिखा रहेगा this happened and that happened, ठीक है। अब एक आदमी एक बस में घुसा है तो उस बस से उतरेगा भी, या एक तुम किसी टेंपल में घुसोगे, टेंपल में घुसने का, मंदिर में घुसने का चार रास्ता है और निकलने का भी चार ही रास्ता होगा। तो बोलेगा कि घुसने का रास्ता जो था और निकलने का रास्ता वो नहीं होना चाहिए जिससे घुसा था, तो घुसोगे तभी तो निकलोगे। तो क्या ये इवेंट एक साथ बैक टू बैक हैपन होंगे? यस। तो वो वैसे सारे केसेस में अपन क्या यूज करने वाले, मल्टीप्लिकेशन रूल। और साफ साफ क्वेश्चन में आपको ये चीज दिखाई देगा एंड वर्ड, और अगर नहीं लिखा हुआ है तो अपने कॉमन सेंस से समझना है कि हुआ क्या होगा, ठीक है। ये कौन सा रूल है अपने पास, this is called multiplication. M ways में पहला इवेंट हो गया, एन वेज में दूसरा इवेंट हो रहा है, दोनों एक दूसरे के बाद सब्सिक्वेंटली हो रहा है, तो टोटल नंबर ऑफ वेज क्या होगा, तो टोटल नंबर ऑफ वेज होगा एम इंटू एन। क्लियर। दूसरा यहां पे बोलेगा कि अपने पास जो पहला वाला इवेंट हो रहा है उसके होने का तरीका है एम वेज, और दूसरा वाला जो इवेंट हो रहा है उसके होने का तरीका है एन वेज। इस, इस पैटर्न में ये ऑकर हो सकते हैं। क्या कर दिया, छोड़ो भाई, छूना नहीं है, ठीक है। ये आप लोग समझ के हटा सकता हूं मैं, इसका पीडीएफ ले लेना, अभी लिखने की जरूरत नहीं है, अपन डायरेक्ट क्वेश्चन पे चलेंगे।
नाउ यहाँ पे बोला कि पहला वाला एम वेज में हो सकता है, दूसरा वाला, तो इस बार क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा रहेगा, बताइए either of the event, either of the event कितने वेज में हो सकता है, कितने तरीके से हो सकता है। तो ये वर्ड क्या यूज किया इस बार यहाँ पे, आइदर, मतलब या तो ये होगा या तो ये होगा, या तो जीन्स खरीदने का ऑप्शन मिलेगा या तो टी शर्ट खरीदने का ऑप्शन। उस केस में जो भी आपको नंबर्स यहाँ पे दिया होगा बेटा, उनको क्या कर देना, अपने को ऐड कर देना है। नंबर ऑफ वेज को अपने को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। अभी तक ना Permutation पढ़े ना Combination पढ़े, कुछ नहीं पढ़े, क्या पढ़ रहे, कॉमन सेंस। क्लियर? तो एंड के केसेस में मल्टीप्लाई और के केसेस में ऐड। कैसे पता चलेगा? क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा रहेगा, हर क्वेश्चन में यही पूछेंगे, बताओ एंड के और का केस है, वो बता दोगे क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोगों ने लिया है एम वेज में हो सकता है, एन वेज में हो सकता है, इसके आगे भी ऑप्शंस हो सकता है कि तेरे को ऑफर में टी शर्ट भी मिला, जीन्स भी मिला और बेल्ट भी मिला, शूज का भी ऑफर मिला, इतना मतलब अच्छा ऑफर हो सकता है आपको, और भी बहुत सारा कुछ मिल गया ऑफर में। तो जितना कुछ होगा सबको मल्टीप्लाई कर दो। अगर एंड का केस है, या तो ऑफर मिला, या तो जीन्स खरीदो, या तो टी शर्ट खरीदो, या तो बेल्ट खरीदो, जहां जहां या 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 वर्ड आएगा क्या लगाओगे वहां पे, प्लस का साइन। बस इतना ही है टॉपिक, इजी है, ठीक। चलो तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो और अपने से बताओ सोच कर कि क्या हो रहा होगा यहाँ पे। पक्का क्यों प्लस हो रहा होगा? तो यहाँ पर ये बोल रहा है इन अ क्लास कितने लड़कियाँ हैं, 22, और लड़के, wow it's a good class, yes sir, ठीक है। तो 22 लड़कियाँ हैं यहाँ पे और 17 बॉयज हैं। The teacher wants to select either, क्या वर्ड यूज कर दिया यहाँ पे, आइदर, मतलब कौन सा केस होगा, एडिशन की मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है to represent the class in, in how many ways, question पूछ रहा है in how many ways can the teacher make this selection. Answer क्या लिखोगे, number of ways to select a girl. तो टोटल गर्ल्स कितने हैं, 22। फिर दूसरा option number of ways to select a boy, एक ही को, एक ही को चूज करना है ना। टोटल नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं, 17। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इसको अभी से समझ लो, Permutation और Combination हम लोग उसको यूज करेंगे। यहाँ पे क्या बोला, number of ways to select a girl, option कितना था 22, 22 में से एक सेलेक्ट करना है, तो किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो टोटल ऑप्शन कितना हो गया होगा हमारे पास, 22 ऑप्शन है टीचर के सामने। बॉयज कितने हैं, सत, उसमें से कितना चूज करना है, एक, तो उसको फिल करने का कितना ऑप्शन होगा अपने पास, कोई सा भी एक, 17। अब पूछेगा टोटल नंबर ऑफ वेज, तो लिखो फाइनल आंसर। अच्छा ये स्टेटमेंट आपको अपने स्कूल एग्जामिनेशन में लिखना है, सीयूटी कॉम्पिटेटिव में ये सब नहीं लिखना होता है, डायरेक्ट आंसर निकालना होता है। तो हम लोग दोनों तरीका सीखेंगे कि आप आंसर कैसे निकालते हो डायरेक्टली और लिखना भी कैसे है। क्वेश्चन पूछा था in how many ways can the teacher make a selection, therefore total number of ways in which teacher can make selection, और ये स्टेटमेंट लिखना जरूरी होगा। तो कितना वेज हो जाएगा, एक वर्ड ऐड करोगे, by fundamental principle of counting is, दोनों को ऐड कर दो, 22 प्लस 39 वेज आ गया। ठीक है, ये लाइन अपने आंसर में जरूर ऐड करना, क्योंकि अभी हम लोग ये क्वेश्चन सॉल्व किए हैं बाय यूजिंग दिस प्रिंसिपल, ना Permutation यूज हुआ है ना Combination यूज हुआ है। तो अपने पास बेटा जब 7.5 में पहुंच जाएंगे ना, तो तब तक हम लोग Permutation भी पढ़ लिए होंगे, Combination भी पढ़ लिए होंगे और ये भी पढ़ लिए होंगे। देखो second question, of 11 cricket player one is to be chosen as a captain and another was is to be chosen as a vice captain. तो बेटा 11 लोगों का टीम है, उसमें से एक कैप्टन होगा, दूसरा आपको चूज करना है वाइस कैप्टन। अब देखो जब इस क्वेश्चन को, जब ऐसा क्वेश्चन आएगा और कॉम्पिटिटिव में जब आप सॉल्व करते हो तो आपको पहले खाली यही देखना है कि कितना प्लेयर चूज करना है, दो ही करना है, एक को क्या बनाओगे कैप्टन, दूसरे को क्या बनाओगे। तो चलो ये जगह हो गया कैप्टन का और दूसरा जगह आपने बनाया किसके लिए, वाइस कैप्टन का। अब एक बात बताओ, पहले आपने जो भी चूज किया है, सपोज करो पहले कैप्टन चूज कर लिया, तो एक आदमी को कैप्टन चूज किया है, जो भी पहला चॉइस है इसमें कितना ऑप्शन है आपके पास, 11 प्लेयर्स हैं टोटल, 11 में से किसी को भी यहाँ पे बना सकते हो। दूसरा, अब एक को कैप्टन बनाओगे तो उसको तो वाइस कैप्टन बनाओगे नहीं, तो अब एक 11 में से एक हट गया, अब कितना ऑप्शन है तुम्हारे पास, 10 वे है इसको चूज करने का। अब एक बात बताओ, एंड लगाए कि और लगाए? एंड लगाए, क्यों? ये भी होगा और ये भी होगा, उस टीम में दोनों चाहिए। ऐसा तो नहीं लिखा हुआ है ना कि एक से भी कैप्टन भी होगा तो काम चल जाएगा, या तो वाइस कैप्टन भी होगा काम चल जाएगा। अगर ऐसा लिखा होता तो फिर हम लोग प्लस लगाते हैं, लेकिन एक टीम में ये भी चाहिए और ये भी चाहिए। अब दोनों में से या तो ये पहले हुआ होगा और ये उसके बाद होगा, या उल्टा कर लो, ये पहले हुआ होगा और ये उसके बाद होगा। तो क्या ये सबसिक्वेंट इवेंट्स हैं? हाँ है, कॉन्जिक्यूटिवली होगा। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितना हो गया, 110। अब इसी चीज को अब कॉम्पिटिटिव में ऐसे ही सॉल्व करोगे, स्टेटमेंट नहीं लिखना हम लोगों को। अब क्या करोगे, number of ways to select captain is equals to कितना होगा वेज, 11 वेज। तो लिखो number of ways to select captain. Starting का 2-3 क्वेश्चन में हम ये लिखवा रहे हैं, फिर आप लोग अपने से लिखने लग जाओगे। Number of ways to select captain is equals to 11, number of ways to select vice captain, तो एक को बना दिया तो दूसरा को बनाएंगे नहीं, 10। फिर लिख दो by fundamental principle of counting number of ways to select captain and vice captain और देखो यहाँ पे लिखा हुआ अभी तक साफ साफ अनदर वाइस कैप्टन, कोई गुंजाइश नहीं है डाउट होने का। To select captain and another vice captain is equals to 11 into 10, 110 ways. आसान है टॉपिक पक्का। ये, ये तब तक बहुत मजा आ रहा पढ़ने में जब तक पूरा Permutation और Combination नहीं पढ़ लियो, तब तक आपको एक एक एक्सरसाइज बहुत आसान और बहुत मजा आएगा। 7.5 में असली मजा आएगा फिर, और इससे भी ज्यादा मजा आएगा इसके बाद वाले चैप्टर प्रोबेबिलिटी में, क्योंकि उसमें सब एक साथ हो सकता है और एक ही क्वेश्चन में Permutation भी लग सकता है और Combination भी लगेगा और लगेगा, ऐसा भी, ऐसे भी क्वेश्चन आएँगे। तो अच्छे से पढ़ो इस चैप्टर को, अगर ये अच्छे से आता है प्रोबेबिलिटी क्लियर हो जाएगा। तो इसलिए तुम लोग अच्छा खासा चीज सीखने वाले हो यार। चलो बताओ तो क्या होगा। लिखा है there are 4 doors in Lotus Temple, in how many ways can a person enter the temple and leave by a different door. ध्यान से पढ़ो, अगर ये वर्ड डिफरेंट डोर नहीं होता तो क्वेश्चन बदल जाता। तो आप 4 द्वार है, एक द्वार में घुसे तो घुसने का पहले, पहले घुसोगे कि पहले निकल जाओगे? ठीक है, तो number of ways to enter, number of ways to enter कितना तरीका, कितने, चारों में से किसी एक से भी घुसोगे तो देयर आर 4 वेज। अब जिस डोर से आपने एंट्री ली है उससे एग्जिट नहीं कर सकते हो, तो अगर डोर नंबर 1 से घुसा है तो बाकी तीनों में से निकल सकते हो, या डोर 2 से घुसा होगा तो 1 3 और 4 से निकल सकते हो। तो number of ways to exit कितना हो जाएगा? 3। अच्छा, क्या ये इवेंट सब्सिक्वेंट है? एंड होगा, पहले घुसोगे फिर निकलोगे, उल्टा मत बोलना कि पहले निकल के फिर घुसे, ठीक है। तो नंबर ऑफ वेज आगे लिखोगे by Fundamental Principle of Counting, number of ways, उसके आगे ये वाला लाइन लिख दो, number of ways a person can enter and leave the temple. मतलब हम लोग यहाँ पे हर लैंग्वेज में लिखवा देंगे, कृपया फोन साइलेंट में रखे, हिंदी और नहीं समझ में आ रहा है फिर से बोलना पड़ता मेरे को। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएँगे? 4 इंटू 12 वेज। स्टेटमेंट सही से लिखना, by Fundamental Principle of Counting a person can enter and leave by this way. खत्म। Next question, the chairs in an auditorium are to be labelled with a letter and a positive integer not exceeding 10। दो कंडीशन है यहाँ पर, पहला, और बीच में देखो यहाँ पे साफ साफ लिख दिया, तो समझ रहे हो ना क्या करना होगा। तो यहाँ पे बोल रहा है आपको भाई चेयर्स रखे हुए, चेयर्स को आपको लेबल करना है, ठीक है, चेयर्स को लेबल करना है। क्यों करते हैं ऐसा काम? ताकि कोई चोरी हो जाए तो पकड़ाया जाए, ठीक है। तुम लोग जैसे स्टूडेंट रहेंगे तो डर लगता है कहीं कुछ तोड़ फोड़ हो गया तो पता चलना चाहिए। तो चलो लेबल करते हैं। पहला जो प्लेस होगा ये लेटर का प्लेस है, फर्स्ट प्लेस में आपको एक लेटर फिल करना है और दूसरे में आपको एक नंबर फिल करना है। तो जब कॉम्पिटेटिव बनाओगे ऐसे ही बनाओगे, इतना ही बनाओगे। बताओ टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितने होते हैं? ए से लेके जेड तक कितने ऑप्शंस होंगे आपके पास? तो पहले ये वाले प्लेस को भरने का कितना वेज हो गया? 26, चौबीस, छब्बीस बोला, ठीक है। और बोल रहा है यहाँ पर एक पॉजिटिव इंटीजर नॉट एक्सीडिंग 10। बताओ कितना पॉजिटिव इंटीजर है नॉट एक्सीडिंग 10? कितने होंगे? कितने? एन 10, ठीक है, ये ले लिया हम लोगों ने। अब क्या आपको दोनों काम करना है कि दोनों में से एक ही काम करना है? तो आंसर कितना आएगा? आसान है, वेरी इजी। अब इसका मेन पार्ट क्या है? इसका स्टेटमेंट लिखना। Number of ways to fill the first place of a letter is equals to 26. Number of ways to fill the second place with positive integer not exceeding 10, कितना हो गया? 10. By fundamental principle of counting, total number of ways in which the labeling can be done is equals to this into this. खत्म। स्टेटमेंट आपको लिखना अच्छे से, स्टेटमेंट अच्छे से लिखना। कॉम्पिटेटिव में स्टेटमेंट नहीं लिखना होता, यही काम करना होता है, इतना आसान होता है। इसलिए ये चैप्टर हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में होता है। इंटरेस्टिंग भी है। चलो, तो ये कॉमन सेंस ही है बाबू। इसके बाद आएगा एनपीआर, एनसीआर। डन। एनसीआर मतलब Combination. चले आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। अपने से बताना क्या होगा। टेनिस क्लब है, consist of 8 boys and 11 girls. फिर खुश हो रहा है, very good club. In how many ways can mix double team be chosen? आपको मिक्स टीम बनाना मतलब एक बॉय होना चाहिए और एक, बहुत इजी है। अच्छा कितना होगा पक्का? यहाँ पे एंड वर्ड तो दे ही दिया है। तो पहला गर्ल्स चूज करने का टोटल ऑप्शन 8, बॉयज चूज करने का, मिक्स डबल का टीम बनाना दोनों चाहिए ना, तो अपने पास ऑप्शन क्या हो गया? मल्टीप्लाई का 88। स्टेटमेंट लिख लोगे, आसान है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। इस स्पीड से जाएँगे तो बहुत जल्दी क्लास खत्म हो जाएगा आज, ठीक है। देयर आर 21 टाउन्स, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। There are 21 towns in a district, Ranchi district है भाई, रांची डिस्ट्रिक्ट में 21 टाउन्स है connected by railways. Find the number of ticket required by the railways so that passenger can travel from one town to another town. कितने टाउन हो गए? कितना हो जाएगा? चलो अब आपने एक जगह से जहाँ से ट्रेन का टिकट लिया उसको क्या बोलते हैं? डिपार्चर। दूसरा जगह क्या होगा? अराइवल, यही होगा। तो जब आप फर्स्ट टाइम डिपार्चर में जाओगे तो 21 में से कोई भी टाउन हो सकता है वो। तो यहाँ पर जो डिपार्चर वाला प्लेस है उसको भरने का कितना तरीका होगा? 21। अब जहाँ से डिपार्चर लिया होगा दूसरे जगह का टिकट लिया होगा तो वहाँ सेम प्लेस तो डिपार्चर नहीं हो सकता, अराइवल का प्लेसेस कितना हो सकता है? आंसर निकल गया।
<clears throat> आंसर आ गया। तो बस आपको कॉमन सेंस में समझना है। अब यहाँ पे भी इसमें गलती क्या होगा, यहाँ भी 21 ले लोगे, यहाँ भी 21 ले लोगे, आपको एक साथ एक इवेंट देखना है। अगर एक बंदा टिकट लेगा तो डिपार्चर से अराइवल का लेगा, ऐसा थोड़ी होगा कि यहाँ से यहाँ से एक साथ लेगा टिकट। Can it happen? तुम लोग कर सकते हो, ऐसा लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। और ये बहुत अच्छा कॉइन का क्वेश्चन, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है Permutation का। A coin is tossed 4 times and the outcomes are recorded. How many different outcomes are possible? कितना होगा? ठीक है, अभी तो 16 बोल दे रहे हो, आगे जाके आपको इन 16 का 16 को लिखना भी पड़ सकता है। ठीक है, प्रोबेबिलिटी चैप्टर में हम लोग ये काम करेंगे, इसको लिखेंगे। अगर कॉइन is toss 3 times, ये फेवरेट क्वेश्चन होता है प्रोबेबिलिटी का, तो वो भी लिखना पड़ेगा। अभी तो ये आसान है, समझ गए। पहला बार में आपने टॉस किया, 4 बार किया, ऑप्शन समझ में आ गया कितना? ठीक है, आगे चले, बढ़ सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। In a class test teacher decided to give 5 questions, one each from first 5 exercise of the text book. तो 5 एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज 7.1, 7.2 से लेके 7.5, सबसे एक एक क्वेश्चन आएगा। ठीक, तो 7.2, 7.3, इसमें भी वही है ना, 7.5 ही तक है इसमें भी। अब बोल रहे हैं यहाँ पर सबसे एक एक क्वेश्चन होना चाहिए। बोला पहले एक्सरसाइज में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं? 7। यहाँ पे कितने क्वेश्चंस हैं? 12। यहाँ पे कितने हैं? यहाँ पे 10। और सबसे एक एक तो चाहिए ही चाहिए। अब 5 क्वेश्चन बनाना है, सबसे तो चाहिए एक एक क्वेश्चन। बताओ इस एक्सरसाइज से चूज करने का कितना तरीका? 7। इस एक्सरसाइज से 12, इससे, और सब में से एक एक होना ही चाहिए। This and then question number 1 and question number 2, 3 and and 1 use हो रहा है, क्या करोगे? सबको मल्टीप्लाई कर दोगे। आसान है, आंसर आ गया, डन। चलो सीयूईटी में जब ये क्वेश्चन आएगा ना तो तुम लोगों को बहुत मजा आएगा। Permutation क्वेश्चन देख के तुम खुश हो जाओगे। अभी से भी हो रहा है। अरे इसका स्टेटमेंट लिखने में थोड़ा बोरिंग लगता है। This part is interesting, statement part is boring. चलो आगे बढ़े, बताओ अगला क्वेश्चन। चलो जी आ गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तुम लोग का क्लास का फोटोग्राफी चल रहा है। फाइंड द नंबर ऑफ, अच्छा तो क्वेश्चन नंबर 1 और 2 दो है। Find the number of 4 letter word, 4 letter का वर्ड बनाना है आपको। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा कैटेगरी में आता है, विथ और विदाउट मीनिंग, अपने को फर्क नहीं पड़ता मीनिंग बने ना बने। Which can be formed out of letter of word honest. तो आपको एक वर्ड दे दिया है, रिप्यूटेशन या रिपीटेशन लिखा हुआ है, ठीक है। रिपीटेशन ऑफ लेटर्स, लेट नहीं होगा, repetition of letters are not allowed. चलो ये जो वर्ड है ऑनेस्ट, ऑनेस्ट में कितने लेटर्स हैं?
ऑनेस्ट में कितने लेटर्स हैं? सिक्स, सिक्स लेटर्स है। आपको कितने लेटर का वर्ड बनाना है? चार। तो अपने को जो वर्ड बनाना है वहां पर आपको कितने स्पेस भरने हैं? चार। पहला स्पेस को भरने का कितना ऑप्शन होगा? छह में से कोई भी लेटर डालो इसमें, तो यहां पे भरने का होगा अपने पास सिक्स ऑप्शंस। एंड अब बोला यहां पे रिपीटेशन अलाउड नहीं है। अगर यहां नहीं लिखा होता रिपीटेशन अलाउड है नहीं है तो आपको अपने से नोट में लिखना पड़ता। तो यहाँ पे बोला रिपीटेशन। अब आपने एक लेटर चूज कर लिया, सेकंड प्लेस के लिए कितने लेटर्स होंगे, थर्ड प्लेस के लिए और लास्ट के लिए, बस मल्टीप्लाई कर दो, आंसर निकल गया। कित-, छह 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 छह, ठीक है, तो six to the power four repetition allowed होता, बस खत्म, इजी। सेकंड पे आते हैं, in a group photograph three boys and, चलो तीन बॉयज दो गर्ल्स है, standing in a line in all possible way. ध्यान से देखो, in how many photo, how many photos can be taken if each photo corresponds to each such arrangement. आपको अरेंज करना है। टोटल कितने बच्चे हैं? पांच बच्चे हैं, टोटल फाइव स्टूडेंट्स हैं। अब फाइव स्टूडेंट्स को आपको जब अरेंज करोगे, एक्चुअली क्वेश्चन Permutation का है, जहां पर वर्ड आ जाता है अरेंजमेंट, वो क्वेश्चन Permutation का क्वेश्चन है, ठीक है। तो अभी Permutation यूज नहीं कर रहे हम लोग, अभी नॉर्मल अपना सेंस, कॉमन सेंस लगा रहे हैं। तो पांच बच्चे हो तो उनको लाइन में खड़ा करोगे तो कितना स्पेस होगा? पांच ही स्पेस होगा। अब छह बन गया है तो टीचर भी तो होगा, ठीक है। पांच बच्चों का पांच स्पेस। अगर पहला लड़का को आप यहां पे रख दो तो क्या उसको वापस कहीं रख पाओगे? ठीक है, तो पहले वाले को आपने भर दिया, जिसको भी यहां पे रखा उसको यहां नहीं रख सकते, तो रिपीटेशन अलाउड है कि नॉट अलाउड है? नॉट अलाउड। तो सेकंड प्लेस को भरने का तरीका फिर इजी, इतना फॉर्म में सब आंसर दे रहा है, आने दो बेटा, चैप्टर थोड़ा और आगे बढ़ने दो, यही फॉर्म प्रोबेबिलिटी में चाहिए तुम लोगों का। डन है, आसान है। तो बाकी एक्सरसाइज होमवर्क में दे दे, नहीं छोड़ो अभी कर लेते हैं। आप लोगों को होमवर्क में क्या करना पता है, इसको स्टेटमेंट वाइज लिखना है। स्कूल में अगर स्टेटमेंट नहीं लिखोगे मार्क्स कट हो जाएंगे, तो इस चीज को ध्यान देना है, स्टेटमेंट आपको लिखना पड़ेगा। लिख लोगे, स्टेटमेंट में प्रॉब्लम नहीं आएगा ना। चलो आगे लेते हैं। How many four letter codes works are possible using the first ten letter of English alphabet if चार लेटर का आपको बनाना है। पहला वाला ऑप्शन पे आते हैं, क्या कितना क्या यूज करना है? First ten letter of English alphabet, first ten ही यूज करना है। तो बताओ यहां पे कितना स्पेस है, कितना वेज है? फिर, फिर यहां पे था no letter can be repeated, इसका पार्ट टू क्या है? लेटर्स कैन बी रिपीटेड। तो अभी भी चार ही प्लेस है। पहले वाले को भरने का तरीका, फिर इसको, Answer ten to the power four मतलब टेन। इजी, बस इतना ही कॉन्फिडेंस से पढ़ो तुम लोग। आगे चलो। In how many words, how many words with और without meaning of three English alphabet can be formed. ठीक है, ये दो, दो क्वेश्चन है यहाँ पे, कैन बी फॉर्म्ड यहाँ पे फुल स्टॉप। तो पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपको कितना लेटर का बनाना है, थ्री इंग्लिश अल्फाबेट के मदद से आपको बनाना है। क्वेश्चन में थोड़ा सा देख लो, थोड़ा सा कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक लग रहा है। How many words of three English alphabet can be formed, ये क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक। बताओ टोटल कितने लेटर्स होते हैं? बोल रहा है रिपीटेशन अलाउड है कि नहीं है। अच्छा अभी वो पूछा ही नहीं अपने से कि रिपीटेशन अलाउड है कि नहीं है, तो क्या बोलोगे? पहले प्लेस को भरने का 26 वेज, रिपीटेशन के बारे में कुछ बोला नहीं है, बोला टोटल कितना वर्ड पॉसिबल है। क्या लिखा था क्वेश्चन में? टोटल कितना पॉसिबल है। तो टोटल में तो यहां भी 26 डालो, यहां भी 26 डालो, total number of words possible तो ये हो गया। सेकंड केस में आओ इसके, in how many of these will have distinct alphabet, मतलब इस बार रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो पहले वाले को 26 स्पेस में, 26 वे में भरोगे, दूसरे को, तो ये दोनों आंसर है। ये है total number of words possible और ये होगा total number of words possible having distinct alphabet, इसका आंसर ये हो जाएगा। तो दो पार्ट है क्वेश्चन का, repetition allowed, not allowed. ठीक, सेकंड पार्ट पे आते हैं। Two cards are drawn, cards नहीं cards, two cards are drawn one at a time and without replacement from a deck of 52 cards. ठीक है, एक पहले निकाला, उसे दूसरा उसके बाद निकाल रहे हो। Determine the number of ways in which cards can be drawn. बताओ भाई, दो कार्ड निकालोगे, पहला जब निकालोगे तो कितना कार्ड्स होगा टोटल? और एक तो निकाल लिया है, दूसरा जब निकालोगे तो कितने कार्ड्स होंगे? तो ये पार्ट तो खत्म हो गया, on which cards can be drawn, यहां तक खत्म हो गया क्वेश्चन। आगे पूछ रहा है what will be the number of ways if the first card is replaced before the second is drawn. मतलब पहले तुमने एक निकाला तो पहला वाला को निकालने का कितना तरीका होगा? 52, फिर जिसको निकाला वापस रख दिया, अब टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स कितना हो गया? तो दूसरा को भी निकालने का कितना होगा तरीका? तो इस बार करोगे 52 इंटू 52। देख रहे हो कॉमन सेंस है, कुछ तो Permutation Combination नहीं पढ़ रहे, पूरा प्योर कॉमन सेंस है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़े लास्ट क्वेश्चन है शायद इसके बाद वाला खत्म, ये लास्ट है। अ नंबर लॉक, अ, क्या लिखा हुआ है? Number lock on the suitcase. अच्छा सूटकेस है भाई जिसमें 3 व्हील वाला है, देखा आप लोगों ने? आप लोग भी यूज करते होगे। ऐसा क्या लेके जाते हो जो तुम लोग उसको व्हील से लॉक करते हो? वो 3 wheels each labelled with 10 digit from 0 to 9। तो भैया सब में डिजिट्स डाले हुए हैं 0 टू 9 के, ठीक है। If the opening of the lock is, is a particular sequence of 3 digit with no repetition, how many such sequence are possible? अपने से बताओगे?
कितना पॉसिबल होगा? टेन, नाइन और एट। पहले वाले में कोई सा भी दस नंबर हो सकता है, जो यहाँ पे होगा वो रिपीट नहीं हो रहा आगे में, तो नॉन रिपीटेड वाला केस है, तो दूसरे का नाइन वेज होगा और इसका सात सौ पीस। खत्म। आसान एक्सरसाइज था। क्या लिख रहा है यहाँ पर? How many such sequences are possible, particular sequence with no repetition. बेटा ये, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर यहाँ नो रिपीटेशन नहीं होता तो हो सकता है हम लोग टेन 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 करते फिर, ठीक। तो ये एक्सरसाइज में कुछ ऐसा नहीं है जो Permutation Combination से है, only Fundamental Principle of Counting. जब इसके आंसर्स लिखोगे तो जैसा हम लोग स्टार्टिंग में डिस्कस किया था वो जरूर लिखोगे word by Fundamental Principle of Counting. बात कॉम्पिटेटिव में आएगा तो ऐसे बना देना, आपको दिमाग में लगाना है। आसान है।